अपने साथ एक bad experience होने के बाद एक doctor new building में move होती है पर ये building उससे भी जादा दर्दनाग होगी Hello friends, आज मैं आपको The Resident, ये 2011 की एक thriller Hollywood movie explain करने वाला हूँ ये movie हमेशा आपको आपके seat के age पर रखती है, तो अंताग इस वीडियो को ज़रूर देखेगा स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करता हूँ, अगर आपको वीडियो अच्छा रखता है, तो ब्लीज लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा अब इनाग से जरी के explanation स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है, और हमारी main character, जिसका नाम है जुलियेट है हमसे introduce होती है एक doctor है, होड़ होस्पिटल की ER department में काम करती है, इसका मतलब है कोई भी emergency, जैसी accidents वगिरा, यह सब उसे ही treat करने पड़ते है आज राद घराग कर उसने सोने की कोशिश की, पर उस सो नहीं पा रही थी अभी recently उसके साथ कुछ हुआ है, जिसके बारे में हमें movie में आगे पता चलेगा अलग-अलग apartments उसने टूंडे, पर यह New York है, यहाँ बस space की बहुत सारी कमी है और उसके budget में उसे सही से apartment मिल नहीं रही थी finally एक जगा से उसे call आया यह वो देखने के लिए कि वह हमारा और एक main character जिसका नामें Max यह renovation कर रहा था actually इस पूरी building का honor वही है जो लेट ने घर देखा तो यह बहुत ही बड़ा था तो उसे लगता है कि यह afford नहीं कर पाएगी पर इसका rent बहुत ही कम है वो Max से बुछती है कि इतना कम क्यों Max ने कहा कि यहां बहुत heat होती है इस building का structure उस type का है building के नीचे से underground trains भी जाती है इस वजह से सब कुछ building वाइबरेट कर सकती है पूरी building का renovation चल रहा था तो थोड़े दिनों के लिए दगलिफ हो सकती है जुलेट Max से कहती है कि मैं ER की डॉक्टर हूँ जब भी उस होती है तो बहुत ही deep sleep लेती है उसे कोई भी problem नहीं होगा यह apartment उसने finalize कर दिये जुलेट का सामानवगरा move करने में मैंकस उसके help करता है move करते वक जुलेट मैंकस के grandfather से मिली यह बहुती creepy type थे वो उसे बुछते हैं क्या तुमारे पास कोई pets है यहाँ पर कोई भी pets allowed नहीं जुलेट कहती कि नहीं जुलेट की पास कोई भी pet नहीं था grandfather को ज्यादा आवाज भी अच्छी नहीं लगते तो वो भी जुलेट नहीं करेगी इस अजीब से मिटिंग के पास जुलेट इस घर में move हो गई रात में apartment में उसे बहुत ही अजीब लगता है जैसे कि उस पर कोई नज़र रख रहा है यह उसका new apartment है तो शायद इसी वज़े से लग रहा है यह सोच कर वो इसे ignore कर देती है अगली दिन जब वो घर आई तो उसके डोर के सामने कुछ गिफ्ट रखे हुए थे इसे लगा कि गिफ्ट मैक्स ने दिये है नेकसिन में जब वो फिर से काम पर थी तो उसके friend उसे बहाँ चलने के लिए invite कर दिया जूलेट ने इसके लिए मना कर दिया उसके friend उसे समझाती है कि उसने तुमें दोका दिया इस वज़े से तुम इतना disturb होने की ज़रुद नहीं है उसका मतलब है जूलेट के रोमिया ने उसे दोका दिया था दोका होने के बाद जूलेट खुद पर ही शक करती है उसे लगता है कि उसके लिए enough नहीं थी उसके friend ने कहा कि ओ घटी आदमी था तुमें उसके बारे में इतना सोचने की जरुद नहीं तुमें अब move on करना चाहिए जूलेट जब घर पर आई तो मैक से मिलती है गिफ्ट देने के लिए उसने मैक स को थैंक्यू कहा मैक स कहता है कि मैंने तुमें किफ्ट नहीं दिये यह एक्च्वल में ग्रैनपा ने दिये हुए थे जूलेट फिर ग्रैनपा को थैंक्यू कहने के लिए की ग्रैनपा अकेले पड़ जाते है तो जुलियेट की कमपनी चाहते थे वह जुलियेट कहती है कि मैं जरा बीजी हूँ और वहाँ से चली गई अपनी फ्रेंड की बात मान कर एक दिन जुलियेट उसके साथ आर्ट गैलरी में गई हुई थी वही पर वो मैक्स से टक रहे जुलियेट मैक्स से यह दिया कि हम घर तक वॉक कर सकते है मैक्स को भी उसके साथ होना अच्छा रखता है इन दोनों ने फिर चलते चलते अलग-अलग चीज़ों के बार में बात किये एक्चुली जुलियेट के पैरंट्स ट्रग एडिक्ट थे ऐसे ही कंडिशन में उसने एजुगेशन लिया और वो डॉक्टर बनी मैक्स और जुलियेट है एक दुसरे से अच्छे खुल मिल रहे थे यह सब जुलियेट के एक्स ने देख लिया उसका नाम है जैक घर आने पर जुलियेट मैक्स को किस करने लग गई मैक्स ज़रा दूर हो जाता है जुलियेट को इमेरस लगा कहती है यह शायद बुरा आइडा है वो एक टेनेंट है और ओनर के साथ अगर उसने कोई भी रिलेशनशिप रखी और कुछ गडबड होके तो उसे घर छोड़ अगली थी पर वहाँ कोई भी नहीं था आज में तुम्हारे लिए टेनर बनाता हो यह जुलियेट को अच्छा लगता है डिनर पर जुलियेट मैक्स कहती है कि तुम्हारी वज़े से इस बिल्डिंग में मुझे घर की तरह लग रहा है यह रसने से बुचा कि आज तक तक मैंक्स कहता है मैरी कभी सिरियस रिलेशन्शिप थी ही नहीं वो हमेशा इस बिल्डिंग का खैल रखता है बाद में अपने ग्रैंट फादर का उससे कोई समझ सके ऐसा कोई कभी मिला नहीं इनका डिनर खत्म होने के बाद कि फेसे नजदीक आ रहे थे पर जुलिएट कहती है एक बैड आइड़ा है दोर बन करने के बाद फिर से ओबन करकर वो बहार आ जाती है मैक्स भी उसका ही वेट कर रहा था ये दोना अंदर जाकर इंटिमेट होने लग जाते है बेड में अचानक जुलिएट को ज़रा अंगवर्डेबल लगने लग गया वो कहती है मैं हमेश मैक्स के बारें पता चलता है वो जुलिएट को बहुत ही पहले से जानता था एक दिन जब वो अपनी ग्रैनफादर को लेकर होस्पिटल में गया था तो वही पर उसने जुलिएट को देखा जुलिएट उसे बहुत अच्छी लगी थी उसने नोटिस बोट पर देखा कि ज के पीछे से जुलिएट की पूरे घर को देख सकता है हमने प्रिवियस सीन में देखा कि जुलिएट को बात लेता हुआ कोई देख रहा था यह और कोई नहीं तो मैक्स है जुलिएट को हमेशा लगता है कि उसके घर में कोई ना कोई है तो एक्च्छल में मैक्स है उसके घ वर्ट हो वह एक वीक आदमी थे तुम्हारी मदर बहुत ही ब्यूटिफुल थी पर उसका डिसीजन गलत निकला तुम भी तुम्हारी फादर की तरह ही वीक निकले इस कन्वेसेशन से में पता चलता है यह मैक्स जो जुलिएट के साथ अब कर रहा है यही चीज उसने और भी लड़कियों के साथ की है उसके ग्रैंड वादर इसके लिए उसे हेट करते है शायद मैक्स के फादर भी इसी तरह की चीज़े करते थे मैक्स को इन सब बातों से बहुत तकलिफ होती है अगली दिन उसने जुलिएट का फिर से पीछा किया वाइन शॉब में उसे टकरा कर कि उनका मिलना सिर्फ एक कोइंसिडन्स है जुलिएट मैक्स से कल रात के लिए सौरी कहती है उसने का कि हमारी बीच रिलेशन्शिप होना एक गलत आईड़ा है मैक्स भी उसके सामने मान जाता है पर उसे इतनी आसनी से छोड़ने नहीं वाला आज रात जब जुलिएट सो रही थी तो मैक्स उसके रूम में आकर उसे किस करता है जुलिएट थोड़ी देर में नीन से उट गई उसने कीचन में जाकर देखा तो नोटिस करती है कि वालो स्पेस है अगली दिन उसने मैक्स को इसके बारे में बताया यहाँ पर वाइन वगिना रखने के लिए एक घर में खुश सकता था जुलिएट को अभी भी इसके बारे में पता नहीं इस रूम का काम करने के लिए मैक्स पूरा दिन इसी घर में रुका जुलिएट की अलग-अलग चीज़े यूज करता है अपने आपको प्लीज कर रहा था जुलिएट को उसका एक्स बाइफरेंड जैक यह बहुत दिनों से मनाने की कोशिश कर रहा है आज उसे फिर से मैसेज करता है तो जुलिएट उससे आज मिलने के लिए रेडी थी उनके लिए वो डिनर बनाने वाली है तो सब को सामान लेकर घर पर आई मैक्स का काम अब खतम हो चुगा था वो कहता है मैं तुम्हे डिनर बनाने के लिए help कर सकता हो जुलेट इसे मना कर देती है मैक्स ने कहा कि हमारे बीच चल क्या रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा हम दोनों के relationship के शुरुवात ये तुमने की थी जुलेट उसे कहती है कि मैंने तुमें कहा कि हम दोनों को date करना अच्छा idea नहीं मैक्स कहता है अगर तुम मुझे छोड़ने वाली थी तुमें start ही नहीं करना चाहिए था इसके बाद वो यहां से चला गया जुलेट का जब ध्यान नहीं था तो मैक्स फिर से apartment में पहुँच गया था उसके सब मोबाईल वगरा सब कुछ उसने चेक किया उसे जैक के बारे में पता चला वो apartment में ही था तब ही जैक वहां पहुच जाता है जैक के पास एक छोटा सा डॉग है डॉग ने घर में मैक्स को देखा और वो बाग करने लगता है मैक्स जल्दी से आसे भाग कया जैक ने जुलिएट से सौरी कहा वो कहता है तुम्हारे बिना में बरबाद हो चुका हूँ उसे बहुत ही जादा मिस करता है जुलिएट भी उसे कहती है कि मैं किसी के और के साथ नहीं हो सकती ये दोनों फिर एक दुसरे के साथ इंडिमेट हो जाते है जैक को मॉर्निंग में जल्दी उड़ना था तो घर चला कया जुलिएट जरा वाइन लेती है उसके बाद वो बेहोश होकर सो गई एक्च्वल में हमेशा से मैं कि जुलिएट की वाइन में ट्रग मिलाता है इसी वज़े से वो कभी भी रात में उठती नहीं उसके पास आकर उस पर नजर रख सकता है उसके साथ जो चाहे वो कर सकता है हर रात बेहोश होने की वज़े से जुलिएट जरा लेट उठती थी उसके sleep भी complete नहीं होती थी तो इस बात से वो disturbed हो गई उसे रखता है कि उसके apartment में कुछ ना कुछ तो गटबड है उसने फिर अपने पूरे apartment में hidden security cameras लगा दिये अगर apartment में कुछ भी move होता है तो इसे notification आएगी इस cameras में night vision भी है याने कि अंधेरे में में उसे सब कुछ दिखेगा इन cameras के वारे में Max को कुछ भी पता नहीं था Max अपने grandfather का खैल रखते हो तंग आ गया था तो एक दिन drug का overdose करकर उन्हें हो मार डालता है जुलिएट और Jack ये regularly एक दूसरे से मिलने लग गए थे तो ये सब देखकर Max बहुत ज़्यादा जेलस हो गया Max जैक का पीछा करता है उसने सीडियो से उसे नीचे किरा दिया आज राद Max फेसे जुलिएट के पास आया उसके साथ intimate हो रहा था तब ही जुलिएट की आग खुल जाती है वो इस बार उसे सीरीन से ड्रग कर देता है अगली सुबा जुलिएट फिर से लेट हो चुकी थी उसने बेडरूम में सीरीन की उपर का कवर नोटिस किया उसे शक आता है वो अपना बलर्ड और यूरिन सैंपल हॉस्पिटल में जेक करने के लिए देती है यहापर उसे पता चल गया कि उसे कोई ड्रग करता है जैक आज उसके अपार्मेंट में जाने वाला था तो जुलिएट उसे कॉल करती है कहती है इबलीज वहाँ जाना मत पर जैक ने इसे पीक अप नहीं किया वो अपार्मेंट में सब चीज़े देख रहा था तभी उसे एक रस्ता मिल गया यह वही वे है जहाँ से मैक्स जुलिएट के अपार्मेंट में इंटर होता है जैक जब यह सब देख रहा था तो मैक्स उसके पीछे ही था अब इसके बात क्या हुआ यह हमें आगे पता चलेगा जुलेट जैक को ढूंड़ते हुए जल्दी से अपने अपार्मेंट में आ गई फिर वो कल रात का स्योक्यूरिटी फुटेज अपने कॉम्पेटर पर चेक करती है उसने देखा यह मैक्स ने उसका कल रात रेप किया था वो बहुत ही जादा prob हो गit तब यह मैक्स घर में इंटर हो गया उसके सामने दिखा नहीं सकती है कि उसे सब कुछ पता चल गया है वो सावधान हो गयी मैक्स को दिखाना नहीं चाहती थी उससे सब कुछ पता है मैक्स ने फिर से जुलिएट के लिए वाइन लाई है इस बार वो खुद भी इस वाइन को पी रहा था जुलिएट डिस्टब दिख रही थी तो उसे वो पूछ लेता है जुलिएट कहती है आज कल मेरी नीन अच्छे से हो नहीं रही जुलिएट उठकर फोन लगाने की कोशिश करती है पर मैक्स उसे फोन ले लेता है वो गयता है तुम उसे कॉल क्यों करना चाते हो उसने तुम पर चीट किया था मैक्स ने जुलिएट को बगड़ा और बैटने के लिए कहा जुलेट डर गई थी, पुछती है क्यों है कहा मैक्स से इंज लेकर फिर से जुलेट को ड्रग करने की कोशिश करता है यह उस सक्सेस्फुली कर नहीं पाया जुलेट के हाद में एक चाको था, इसे उसने मैक्स पर वार किया वो जल्दी से यहाँ से भागने की कोशिश करती है पर मैक्स ने पुरे घर को लॉक कर दिया था ड्रग की वज़े से उसे नीन ना है, इसलिए उसने अलग-अलग गोलिया ली मैक्स फिर से घर के अंदर आ गया उसे बेड के पास पकड लेता है जुलेट जल्दी से उसे मार कर पाथरूम में छुप जाती है पाथरूम के मिरर से भी कुछ आवाज आ रही थी एक्चुली मिरर के पीछे मैक्स सब कुछ देख सकता था मिरर तोड़कर जुलेट को अंदर खिज लेता है जुलिएट मिरर के ही काज से मैक्स पर वार करती है इंटरल्स में से वो भाग रही थी मैस कहता है तुम यहाँ से नहीं बाग सकती है यहाँ से कोई भी नहीं बाग सकता जुलिएट ने आसपास सारे चीज़े देखी तुसे इंग नेल पंचर मिल किया मैक्स उसे कही भी नहीं दिखता मैक्स उसे पगड़ कर नीचे किरा देता है वो जब उसके पास आया तो जुलियट ने नेल्स उसके बॉड़ी में पंच करती है वो बहुत ही जादा हर्ट हो जुका था पर फिर भी उसका पीछा करता है जुलियट भागते भागते एक स्टोर रूम में आ गई थी वही पर वो जैक की बॉड़ी पाती है जैक ने जब मैक्स का वेट होंडा था तब मैक्स ने उसे मार डाला मैक्स फिर से जुलियट के पास पहुच गया था इस बार बहुत सारे वार करकर जो लेट फाइनल उसे मार डालती है इसे के साथ इस मुवी का एंट हो गया दिखने में लोग कितने मी नौरमल लगे पर उसके अंदर क्या चल रहा है यो कोई भी पता नहीं सकता सावदान रहे सतरक रहे फिर से मिलेंगे क्राइम पेट्रोल के और एक एपिसोड में तो आज का वीडियो हम यही खतम करते है अगर आपको वीडियो अचल लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा बेले नोटिवेशन आएक उन्दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निम्मू के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखे